अगर आपके प्रिंटर में कुछ इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, जब भी आप कोई प्रिंट कर रहे हैं कलर में, तो या तो सिर्फ ग्रीन ग्रीन प्रिंट हो रहा है या फिर येलो येलो प्रिंट हो रहा है या फिर प्रिंट में कुछ कलर मिस हो रहे हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। ये बहुत ही छोटी प्रॉब्लम है। यह प्रॉब्लम क्यों होती है इसके बारे में जानेंगे आगे। पहले इसको इसका सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। लास्ट में मैंने इस तरह का प्रिंट किया था जो कि सही कलर आ गया था। आप देख पा रहे होंगे इसको, और जो बेकार सा प्रिंट है उसको आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये प्रिंट निकल रहा था पहले और बाद में मैंने उस तरह का प्रिंट निकाला तो मेरी प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी सॉल्व हो गई थी। आपको बताना चाहूँगा कि किस तरह से आप अपना प्रिंटर ठीक करें। तो दोस्तों ज़्यादा ना कहते हुए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेट्स गो। आपको क्या करना है, अपने डेस्कटॉप पर आना है, नीचे सर्च बार में आपको सर्च करना है सेटिंग। इस तरह से ऊपर आइकन आ जाएगा, आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे। जैसे सेटिंग ओपन हो जाती है आपको डिवाइसेस में जाना है, इस पर क्लिक करेंगे। लेफ़्ट साइड में आप देख पा रहे होंगे प्रिंटर्स एंड स्कैनर, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर स्कैन क्लिक करते हैं, साइड में आपको आपका प्रिंटर का नाम दिखाई देगा। जैसे कि मेरा cannon जी तीस सर्विस है, इसको मैनेज पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम लेफ़्ट साइड में आप देख पा रहे होंगे प्रिंटर प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। साइड में आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, इस तरह से आपको जाना है मेंटेनेंस में, मेंटेनेंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इस आइकन पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर प्रिंटर की सेटिंग्स खुल जाती है। आपको क्या करना है, इंक फ्लश पे जाना है। इंक फ्लश पे क्लिक आप जैसे ही करेंगे आपके सामने एक पॉपअप आ जाता है। इस पॉपअप को ध्यान से पढ़ें। ये ये इसमें लिखा हुआ है कि आप जब इसमें ओके करेंगे तो ये आपका बहुत सारा इंक ले लेता है। बहुत सारा तो नहीं लेता है, लेकिन आ, कुछ परसेंट ही आपका इंक आ, खाता है। वहाँ पर आपके प्रिंटर में कुछ इंक लगता है, तो आप बिल्कुल भी डरे ना, इसको ओके कर दें। जैसे आप इसको ओके करेंगे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ स्क्रीनशॉट के उस पर, क्योंकि मैं दोबारा से इस ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि मेरा प्रिंटर ठीक हो गया है। आप देख पा रहे होंगे मैंने परसों ही इसमें इंक डाला था। ब्लैक वाला तो मेरा बिल्कुल सही चल रहा था, लेकिन कलर वाले में मेरी दिक्कत आ रही थी। ये दिक्कत इसलिए आती है दोस्तों, क्या होता है ना, जब हमारा कलर इंक होता है और हम उसको यूज़ करते हैं, जब वो नीचे नीचे वाली लाइनिंग पर पहुँच जाता है ना, नीचे आप देख रहे होंगे एरो बने हुए हैं, उस पर जब ये पहुंच जाता है ना, तो उसके बाद हम इसमें कलर नहीं डालते हैं और इसको यूज़ करते रहते हैं। उसके बाद क्या होता है, इसमें एक पाइप होता है, मैं आपको अंदर दिखाऊंगा अभी थोड़ी देर में। इसके अंदर जो पाइप्स होते हैं ना, उन पाइप्स में आ, इंक ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है और वहाँ एयर बन जाता है। ये देखिए दोस्तों पाइप, ठीक है, ये पाइप होता है ना, इन पाइप में इंक प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंचता, जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम आती है। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूँ। इसमें जो पाइप्स है ना, उनमें इंक अच्छी तरह से नहीं पहुंच रहा है। जो इंक इसमें पहले से था वो हमने निचोड़ के ले लिया, मतलब हमने इसमें इंक नहीं डाला और कॉपी करते गए, प्रिंट निकालते गए, तो इस वजह से इसमें एयर आ गई है। तो इसको ठीक करने के लिए हमें क्या करना होता है, इंक फ्लश का यूज़ करना होता है। जैसे ही आप इंक फ्लश पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने ऐसा पॉपअप आएगा, इस तरह का विंडो।
इस विंडो में लिखा हुआ है क्लीनिंग प्लीज़ वेट। वो क्लीन कर रहा है, आपके पाइप्स में वो कलर फिल कर रहा है, तो आपको घबराना नहीं है। इसमें पाँच से दस मिनट का टाइम लगेगा। एक बार आप इंक फ्लश पे क्लिक कर देते हैं और उसको ओके कर देते हैं, तब आपको कुछ नहीं करना है। कम से कम वेट करना है पाँच से दस मिनट अपने आप। जब ये विंडो हट जाएगी आपके डिस्प्ले से ये हट जाएगी, कंप्यूटर स्क्रीन से अगर ये विंडो हट जाती है तो आप समझ जाइए कि वो काम हो गया है। और उसके बाद आपको एक पीछे विंडो दिखाई दे रहा होगा, उस विंडो पे लिखा हुआ है प्रिंट चेक पैटर्न। इस पैटर्न पर क्लिक करेंगे, उसके बाद एक पेज बाहर आएगा। उस पेज में आपको बताएगा कि क्या प्रॉब्लम थी और क्या सॉल्व हो गई है, ठीक है। उसके बाद आप कुछ ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ऊपर क्लीनिंग्स है या फिर डीप क्लीनिंग है, वो कर सकते हैं आप करना चाहते हैं तो। इतना करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ। जब भी आपका कलर इंक नीचे वाले लेवल पर पहुँच जाता है तो आप उसके बाद अपना प्रिंटर यूज ना करें तब तक जब तक कि आप उसमें रिफ़िल ना कर दें या फिर इंक ना डाल दें, तब तक उसको यूज ना करें। अगर आप उसको यूज़ करते रहेंगे, उसका सारा कलर ख़त्म कर देंगे, तो आपके पाइप्स में ना, जो कलर की पाइप्स है उसमें एयर आ जाती है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। जाते जाते आप हमारा भी एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, हमारे चैनल को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आप और कुछ भी सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर विजिट करके हमारी बहुत सारी ट्रिकी वीडियोस देख सकते हैं। Thank you so much, bye bye.